नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों, और मैं सुनील कुमार एक बार फिर स्वागत करूंगा एक नई वीडियो नई टॉपिक के साथ में। तो दोस्तों टॉपिक शुरू करूं उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब ना किया हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिससे आपको ऐसी फूल पौधों की जानकारी मिलती रहती है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे, ये है हमारा डेजी का प्लांट, डेजी गुलबहार, कई नाम हैं इसके, मगर ज़्यादातर जो हम लोग इसको पहचानते हैं वो डेजी प्लांट या गुलबहार का पौधा कहते हैं इसको। और ये जो प्लांट की एक खासियत रहती है, ये जब इसका जो ग्रोइंग का पीरियड आएगा, जब फ्लावर के टाइम आते हैं ना, तो एक ही पेड़ आपका पूरा गमला को भर देता है। ये देखिए आप, धीरे इसके जो एक ही प्लांट से इतने ज़्यादा शूट्स निकल जाते हैं। अगर आपकी इसके आप जो आपका जो खाद पानी वगैरह अगर आप इसको सही तरीके से दे रहे हैं, इसका केयर ढंग से कर रहे हैं, तो एक ही पेड़ से इतने ज़्यादा शूट्स हो जाते हैं कि ये देखिए आप, आ, हर शूट्स में आपको कलियां भी दिखाई दे रही होगी और हर शूट्स में आपको कलियां आ रही है। ये देखिए नीचे आप देखेंगे तो कलियां आ रही है। और ये प्लांट क्या है ना, सर्दी का एक बेहतरीन फ्लावरिंग प्लांट है और जो आपको फ्लावर लगातार करता है और लगातार चलता है जब तक पेड़ पेड़ अपनी ग्रोथ में रहता है। फूल भी धीरे धीरे पेड़ बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और आपके फूल के जो साइज है वो भी बड़े होते जाएंगे। तो इस टाइप का एक ये प्लांट है और इजीली चलने वाला प्लांट है। सर्दी का सीजनल प्लांट है, इस वजह से ज़्यादा केयर भी नहीं मांगता, उस टाइप का ये प्लांट है। तो आप इस प्लांट को जब भी आप लगाएंगे या लगाते हैं तो आप इसको जब भी लगाएं तो गमला जो रखे वो थोड़ा बड़ा रखें। छोटा गमला रखेंगे तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ये आठ इंची का गमला दिया है, मगर अभी मुझे लग रहा है कि मैंने इसको अभी भी गमला छोटा दिया है। और यहाँ पर जो मैंने दिया है वो है, इसको थोड़ा मैंने बारह इंची का गमला दिया है और ये पौधा भी ग्रोथ नहीं ले पाया है उस टाइप से, क्योंकि छोटे गमले में जो ग्रोथ होता है वो जल्दी आता है। इसी की इसी की बनिस्बत अगर हम बात करेंगे बड़े गमले में तो उसमें ग्रोथ थोड़ा लेट चलता है। इस तरीके से ग्रोथ गमलों में ग्रोथ आती है। और केयर की बात करेंगे तो ज़्यादा केयर मांगता नहीं प्लांट। जब भी रखें गर्मी दिन में तो इसको फुल्ली सनलाइट में रखिए और जो खाद है जो भी आप देते हैं वो एक टाइम में दीजिए। जो भी इसके लिए अगर आप सोइल देते हैं तो इसके लिए जो वेल सोइल रहेगी वो है चालीस प्रतिशत कंपोस्ट रखिए, तीस प्रतिशत आप इसमें सैंड बना लीजिए और तीस प्रतिशत जो रखेंगे वो रहेगी नॉर्मल गार्डन सोइल। और प्लांट को जो भी देंगे एक बार देंगे, अगर इसके सिवा भी अगर कुछ आप एक्स्ट्रा देना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से तो ना दीजिए। और जो पानी है हमेशा खासकर जड़ों में दीजिए। जब भी पानी देने की आपको ज़रूरत पड़ती है तो पानी साइड से डालें, पानी ऊपर से न डालें, क्योंकि ये देखिए ज़्यादा पानी रहता है तो फिर पत्ते में भी असर होना शुरू हो जाता है। ऊपर से पानी ना दे, पानी तो जो देते हैं वो साइड से दीजिए। और इजीली ग्रो प्लांट है और सर्दी भर आपको ये फ्लावरिंग करेगा। इवन हमारे इधर की बात करेंगे तो ये मई तक फ्लावरिंग में रहेगा आपका। और ये प्लांट को ऐसा नहीं है कि आप इसको अभी अलग नहीं कर सकते। अगर आप इसको निकालने के बाद इसकी जो सूट्स हैं उनको जड़ के साथ अलग करके दूसरे गमलों में भी शिफ्ट करेंगे तो इजीली ग्रो चल जाएगा और वहाँ पर भी ये प्लांट इसी टाइप से भूसी भी होगा। और जो रहेगा फूल क्या रहेंगे कि लगातार चलेंगे आपके, एक फूल ख़त्म होगा अगला फूल आ जाएगा। और यहाँ पर आप देख लीजिए जितने इसके मल्टी सूट्स निकल रहे हैं, हर एक में शायद आपको कलियाँ दिख रही होगी। हर प्लांट में आपको वो चीज़ दिख रहा होगा कि कलियाँ आ रही है या कलियाँ बनने लग रही है और लगातार फ्लावरिंग में चलने वाला प्लांट है। ये देखिए, अगर आप देखेंगे तो इधर भी आपके मतलब कहीं वो जगह नहीं मिलेगी आपको जहाँ से ये अपने फ्लावरिंग ना कर रहा हो। तो उस टाइप का प्लांट है, इजीली ग्रो प्लांट है और ज़्यादा महंगा प्लांट भी नहीं है। अगर आप नर्सरी वगैरह से इसे बाय करते हैं तो तकरीबन हमारे इधर की नर्सरी की बात करेंगे तो ये आपको तीस चालीस रुपये में आ जाता है इसका एक प्लांट। खैर मैं तो प्लांट बाय करता नहीं क्योंकि मैं तो इसकी सीड कलेक्ट कर लेता हूँ और उन सीड से ही इन प्लांटों को ग्रो करता हूँ। ज़्यादा नहीं करता मगर दस बारह पेड़ लगा लेते हैं और उसी से हमारे ये गार्डन में ये प्लांट हर साल बने रहते हैं, लगातार रहते हैं। तो ऐसे करके प्लांट इजीली ग्रो है, इजीली केयर भी है। इसको आप ग्रो भी इजी करेगा और आप इसको केयर भी इजीली कर पाएंगे क्योंकि ज़्यादा कुछ इसमें बीमारियों का इतना प्रॉब्लम रहता नहीं। अगर प्लांट को आपने फुल्ली सनलाइट में रखा हुआ है तो प्लांट ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं करेगा। हाँ, कुछ एक प्रॉब्लम हो सकती है सर्दी में, अगर धूप प्लांट को ढंग से ना मिल पा रहा हो तो उस हालत में पत्ते की ग्रोथ ढंग से नहीं आएगी और हो सकता है कि पत्ते में इस टाइप का पीलापन आने लगे और शीत ज़्यादा लगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर शीत से क्या है पत्ते जो है साइड से इसके जलने लगते हैं, सूखने लगते हैं। वो एक प्लांट में बना रहता है। अगर इसको गर्मी मिलेगी, शीत लगने के बाद भी गर्मी मिलेगी तब भी तो तब तो प्लांट आपका इजीली चल जाएगा। मगर जब भी अगर जिन जगहों पे शीत है और उसको धूप नहीं मिल पाती, फिर वहाँ पर हमारे पत्तों का जो कंडीशन होता है वो इस टाइप से हो जाती है। तो जब भी आप इस प्लांट को लगाते हैं फुल्ली सनलाइट में रखिए और इवन जब भी आप लगाएंगे तो आपका दस और पंद्रह दिन के अंदर आपकी प्लांट की जो ग्रोथ हो जाएगी वो इस टाइप से हो जाती है। दस पंद्रह दिन में ही प्लांट आपका इस टाइप से फैल जाता है। तो मैंने इसे लगाए हुए ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, अभी पंद्रह पंद्रह दिन के आसपास हुआ है और पंद्रह दिन में देखिए आप आ, प्लांट भर गया है और पूरा इसने गमले में कहीं जगह ही नहीं रखा हुआ है कि कहीं से मैं इसके ऊपर कोई काम कर सकूँ। तो इस टाइप का प्लांट है, सीजनेबल प्लांट है, सीजन के साथ में चलेगा और सीजन के साथ में चले जाएगा। तो ऐसे करके आप अपने सदाबहार की सदाबहार गुलबहार सॉरी गुलबहार के प्लांट को आप केयर कर सकते हैं या डेजी प्लांट की आप केयर कर सकते हैं। और बस फुली सनलाइट में रखिए, टाइम पे पानी वगैरह टाइम पे दीजिए और केयर इतना ज़्यादा नहीं है, पानी ज़्यादा ना दे, पानी लिमिटेड देंगे तो प्लांट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। तो मिलता हूँ ऐसी वीडियो ऐसी कंटेंट के लिए अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।